हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में shobhasilaiaurkala। आज का मैं इस वीडियो में बताऊंगी पेटिकोट के बेल्ट चढ़ाना। तो मेरी ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को पूरा देखने की कोशिश करें, ताकि आप सीखना चाहते हैं तो कहीं पे वही सीखने जाते हैं अलग, तो अपना टाइम भी निकालो, पैसा भी लगाओ और तब जाके टाइम से सीखने जाते हैं। यदि यहाँ पे आप सीख रहे हैं तो जो ही देखे ध्यान से देखे और अच्छा से देखे और पूरा देखने की कोशिश करें, तभी आप अच्छे से सीख पाएंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। चैनल पे यदि आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो सबसे पहले आप लोग तक पहुँच पाएगा।
तो ये हम पेटिकोट का बेल्ट निकाल रखे हैं जो दो लेयर में है, इसको हम खोल दिए और अच्छे से खोल देने के बाद दिखा रही हूँ दोनों कोरी का साइड था। और ये हम पेटिकोट में छः कलियाँ का मैं ज्वाइंट लगाई हूँ, सो मैं कपड़ा ली हूँ। और ये देखिए सभी ज्वाइंट को अच्छे से लगा ली। तो अभी ये सीधा साइड में इसको उल्टा साइड में इसको पलट देंगे। इस तरह से उल्टे साइड में पलट देने के बाद अच्छे से रख दिए। अब इसके ऊपर हम बेल्ट के कपड़ा रखेंगे। बेल्ट के कपड़ा रखने के बाद इसको आधे इंच के अनुसार से बेल्ट के कपड़ा यहाँ पे कोरी का कपड़ा है जो मैं निकाली हूँ। आपको यदि कोर का कपड़ा नहीं है तो बेल्ट का पहले कोर मार ले, लेकिन मेरा यहाँ पे कोर का कपड़ा है इसलिए या और यहाँ से आधे इंच के अनुसार से यहाँ पे कपड़ा पे सिलाई लगा दूंगी। नीचे वाले कपड़ा और बेल्ट का कपड़ा दोनों को एक बराबर रखते हुए सिलाई लगाऊंगी और यहाँ पे टाका भर के मजबूत कर देंगे और एक बराबर से सिलाई लगाऊंगी, कहीं पे कमियां ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा फॉलो कीजिएगा, तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे और सीख पाएंगे। यदि कुछ आपको सीखना है तो वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप अच्छे से सीख पाएंगे और सीख, सीख भी पाएंगे और सीख अपने काम को भी कर पाएंगे। और यहाँ पे देखिए बेल्ट से दो इंची एक्स्ट्रा है नीचे वाला कपड़ा, तो ये नॉर्मल साइज का है, ये ज़्यादा हेवी साइज का नहीं है। तो यहाँ पे एक ठो मैं चुनट डाल दे रही हूँ, चुनट डाल दूँगी। एक ठो डाल ही दीजिए या छोटा-छोटा बना के दो डाल दीजिए। तो यहाँ पे छोटा सा मैं एक चुनट डाल दी हूँ बस। बेल्ट और पेटिकोट का कपड़ा नीचे का कली का दोनों एडजस्ट हो गया। अब इसको मशीन की तरफ अपने हाथ के तरफ ऊपर की तरफ इसको करके और नाखून से इसको प्रेस कर देंगे। कपड़े को अच्छे से ऊपर की तरफ फोल्ड करेंगे और अच्छे से इसको प्रेस कर देंगे। प्रेस कर देने के बाद अब इसको हम सीधे साइड में इसको हम पलट लेंगे। जो मैं देखिए अब पलट रही हूँ, तो अभी ये सीधे साइड में पलटा गया। अब हम अच्छे से पलट लेने के बाद ऊपर से कोरी को आधे इंच के अनुसार से यहाँ पे दबा दूंगी दबा के यहाँ पे नाखून मार लेंगे। नाखून मार लेंगे या आपसे यदि आप यदि नए हैं, यदि आपसे नहीं संभल पा रहा है तो यहाँ पे आधे इंच के अनुसार से किनारे पे सिलाई भी लगा सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अच्छी लगे तो कमेंट करके हमें बताइएगा ज़रूर। आपका एक कमेंट और एक लाइक से हमें और प्रेरणा मिलती है आप लोग के बीच हम अच्छे अच्छे वीडियो लेके आए। अब यहाँ पे ये जो किनारे को जो मैं अंदर फोल्ड की हूँ, अब इसको और सिलाई वाली कपड़ा को मैं आगे की तरफ झुका के यहाँ पे इसके ऊपर से रख के फिर से बता रही हूँ, ये सिलाई वाला कपड़ा जो है आगे की तरफ झुकाएंगे और ये फोल्ड जो किए हैं इस तरह से रख के यहाँ पे पूरा पक्का यहाँ पे सिलाई लगाऊंगी, टाँका मारूंगी। टाँका मजबूत से मारेंगे ताकि खुलेगा नहीं, अच्छी से सिलाई हो जाएगी, मजबूती से भी सिलाई होगी। तो यहाँ पे मैं टाँका लगा लगा रही हूँ, पीछे से चाप उठा के दो बार तीन बार सिलाई लगा दी और इसी अनुसार से सिलाई जो मैं की हूँ पहला वो थोड़ा भी दिखना नहीं चाहिए। और ऊपर से बेल्ट को चढ़ाते हुए सिलाई को, ये कली वाली सिलाई को आगे की तरफ झुकाते हुए अच्छे से सिलाई लगाऊंगे। अच्छे से सिलाई लगा लेने के बाद अब देखिए लास्ट छोर में आ गई यहाँ पे। अब यहाँ भी देखिए सिलाई जो कली वाली सिलाई थी उसको आगे तरफ की तरफ झुका के और बेल्ट अच्छे से चढ़ा दिए, टाका भी उस किनारे पे भी बहुत बढ़िया से लगा दिए और इस तरह धागा वगैरह है इसको हम कटिंग करके निकाल देंगे। और धागा निकालने के बाद यहाँ पे डबल सिलाई एक लगा देती हूँ। ऐसे आप चाहे तो डबल लगा भी सकते हैं, ना चाहे तो ना भी लगा सकते हैं। रेडीमेड में अक्सर तो एक ही रहता है, लेकिन अपना से सिलता तो डबल लगाने के बाद अच्छी भी दिखती है और दोबारा लगाई भी जाती है मजबूती के लिए। देखिए कितना फिनिशिंग से मैं पेटिकोट के बेल्ट में चढ़ाना बताई हूँ। तो मेरी ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन का बटन उसे प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। देखिए कितनी फिनिशिंग से मैं पेटिकोट का बेल्ट चढ़ाना बताई हूँ। तो आज का ये वीडियो आप सभी को ज़रूर हमें उम्मीद है कि अच्छा लगा होगा।